हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. यदि आपको खाना खाते समय आपको चेस्ट में जलन होती है, आपको दर्द होता है, घबराहट होती है और आपको ऐसा लगता है कि आपका खाना निगलने में आपको तकलीफ़ है, खाना रुक गया है, आपको टाइटनेस लगता है और कई बार आप महसूस करते हैं कि आपके खाना खाने वाली जो नली है उसमें काफ़ी जलन होती है। जैसे ही आप कुछ खाते हैं आपको एकदम तीखा लगता है, आपको जलन लगती है, आपको एकदम एक शार्प पेन होता है, एक जैसे कि आपको कहीं आ, कोई घाव, कोई जख्म है वहाँ पे कुछ आपको डाल दिया हो। तो यदि ऐसा कुछ आपको होता है तो आपको फिर रिफ्लेक्स ईसोफेजाइटिस हो सकता है। रिफ्लेक्स ईसोफेजाइटिस का मतलब है कि आपको फूड पाइप में, खाना खाने वाली नली में आपको फिर जख्म हो सकता है, आपको छाला हो सकता है, आपको स्वेलिंग हो सकती है और आपकी जो फूड पाइप है फिर वो सेंसिटिव हो गई है और आपको फूड पाइप का फिर कोई अल्सर, अल्सरेशन यानी कि जख्म हो सकता है, जिसमें कि कई बारी वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है। तो आपको फिर यदि इस तरह का कोई प्रॉब्लम है तो आपको इसको समझने की आवश्यकता है। रिफ्लेक्स ईसोफेजाइटिस के पीछे कुछ कॉमन कॉजेज़ होते हैं। कॉमन कॉजेज़ से मेरा मतलब है कि जैसे बहुत ज़्यादा तीखा खाना, बहुत ज़्यादा गरम मसाले का इस्तेमाल करना, बहुत ज़्यादा जो टेस्ट डेवलप करने वाले कुछ मसाले होते हैं उसका लगातार इस्तेमाल करना, जिसमें हम कह सकते हैं कि चिकन मसाला या छोले चना मसाला, इस तरह के आपने ब्रांड आजकल सुने हैं, प्रचार है, तो वो थोड़े ज़्यादा तीखे होते हैं। वो ये बात ठीक है कि आपके फूड के टेस्ट को वो डेवलप कर देते हैं, लेकिन सेम टाइम मसाला जो आप यदि बहुत ज़्यादा ले रहे हैं तो उससे आपको बर्निंग सेंसेशन होगी और आपको फिर उससे ईसोफेजाइटिस हो सकता है। खाना खाने वाली नली में आपको जख्म हो सकता है, आपको छाला हो सकता है, आपको अल्सरेशन हो सकता है और वो सेंसिटिवनेस आपको डेवलप हो सकती है। तो ये यदि आप करते हैं तो आप इसको थोड़ा सा कंट्रोल करिए। बहुत ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक से, बहुत ज़्यादा स्मोकिंग से, तम्बाकू खाने से, और कई बार दिखाया जाता है कि सलेवरी ग्लैंड्स का ड्राई होने से, क्योंकि लोग खाना चबा के नहीं खाते या फिर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं या फिर बहुत ज़्यादा गरम मसाला या मिर्च वाला खाना, या जिसको हम कहते हैं कि नमकीन, मतलब स्नैक्स टाइप कुछ लोग लेते हैं, उससे भी ये सब तकलीफ़ें डेवलप हो सकती हैं। तो आपको इमीडिएटली इन सब चीज़ों को बंद करने की आवश्यकता है और आपको नॉर्मली सबसे पहली जो चीज़ करनी है कि खाने को आप थोड़ा सा स्लो करिए, आपका खाने खाने का जो समय है उसको आप बढ़ाइए और खाना खाते समय आप साथ में या तो पानी पी सकते हैं, या फिर आप कर्ड ले सकते हैं, या फिर आप ठंडा दूध ले सकते हैं, जिससे कि आपको वो जलन, घबराहट, बेचैनी जो तकलीफ़ हो रही है और खाना निगलते में जो आपको परेशानी होती है तो वो थोड़ी कम हो जाएगी और आप खाना खा पाएंगे। तो इमीडिएट इफ़ेक्ट तो ये है कि आप अपने खाने में आ, खाना खाने के साथ कर्ड ले लीजिए, छाछ ले लीजिए, या फिर आप ठंडा दूध ले लीजिए, या फिर आप नॉर्मल पानी ऐड कर लीजिए, तो उसके साथ आप खाना खाना स्टार्ट करिए। दूसरा, आप पीएच अपना मैनेज करिए। यदि बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड आप लेते हैं तो आप उसको ड्रॉप करिए, एल्कलाइन फूड लीजिए, यानी फ्रूट्स लीजिए, वेजिटेबल्स लीजिए, कर्ड खाइए, नारियल पानी लीजिए, कच्चा नारियल खाइए आप, और जितने भी आपके कूलिंग इफ़ेक्ट देते हैं आपके पेट को आपके खाने फ्रूट्स, वो आप लीजिए। और एल्कलाइन फूड प्रमोट करना है, एसिडिक फूड आपको कम करना है। एसिडिक फूड में आपको कैटेगराइज कर देता हूँ। आपका चाय कॉफ़ी एसिडिक फूड है, स्मोकिंग तम्बाकू से आपको एसिडिक इन्वायरमेंट डेवलप होता है। फिर आपका जितने भी आपके कोल्ड ड्रिंक हैं, आपके सॉफ्ट ड्रिंक, हार्ड ड्रिंक, ये सब उसी में आते हैं। दूसरा, बहुत ज़्यादा तीखा मसाले वाला खाना, ये सब आपका एसिडिक फूड है। जंक फूड, पैक फूड, ये सब आपके एसिडिक फूड हैं, तो आप इसको कट डाउन करिए, रिड्यूस करिए। यदि छोड़ सकें तो बहुत अच्छी बात है, ना छोड़ पाएँ तो आप इसको रिड्यूस करिए। प्लस आप लिक्विड डाइट लीजिए, अच्छे से पानी पीजिए, जूस पीजिए। And the most important part कि लंबे समय तक खाली पेट रहना आपके रिफ्लेक्स इसोफेजाइटिस को बढ़ा देगा, उससे आपको तकलीफ ज़्यादा होगी, उससे आपको और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। आ, मेडिकली आ, जो मैनेजमेंट है उसमें ट्रीटमेंट में आपका आ, हम एंटासिड देते हैं या फिर जीआई मोटिलिटी को थोड़ा सा रेगुलेट करने वाले आपको आ, कुछ मेडिसिन देते हैं। लेकिन कॉन्स्टिपेशन आपको नहीं रहना चाहिए, अच्छे से पेट साफ हो, अच्छे से गैस आपका फ्लो करे। दूसरा, आप बहुत ज़्यादा लंबे समय तक आ, खाली पेट आप मतलब रात में जागें भी ना, और रात में जो आपका स्नैक्स वाला पार्ट है उसको भी थोड़ा सा आप कंट्रोल करें। नाइट में आप ठंडा दूध पी सकते हैं और आप पानी पी सकते हैं, या फिर आप कुछ हनी का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। और मॉर्निंग में आपको यदि ये तकलीफ़ है तो आप एलोवेरा जूस लेना स्टार्ट करिए, या हनी वाटर लीजिए, या फिर आप छाछ पीजिए, या आप कोकोनट वाटर लीजिए। खाली पेट सुबह मॉर्निंग एम्प्टी स्टोमक, इससे आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। और ये रिफ्लेक्स इसोफेजाइटिस को, जो खाना खाने वाली नली में आपको अल्सर है, जो आपकी सेंसिटिव हो गई है, जो आपको प्रॉब्लम होती है, वो नेचुरली ठीक भी हो जाएगी। लेकिन फिर भी यदि कुछ प्रॉब्लम बनी रहती है तो इसके ट्रीटमेंट के लिए एंटासिड दिए जाते हैं और कुछ सूदिंग एजेंट दिए जाते हैं लिक्विड फॉर्म में, लाइक सुक्राफिल या डाइजीन आप ले सकते हैं। लेकिन मेक श्योर करें कि लाइफ स्टाइल मॉडिफाई करें और इन सब चीज़ों का ध्यान रखें। Thank you very much and take care yourself.